नमस्कार, आप देख रहे हैं KKR NEWS और आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की।
नकली रेमेडिसिवर इंजेक्शन मामले में जैसे जैसे जांच गहराती जा रही है वैसे वैसे पुलिस का शिकंजा भी कसता जा रहा है। मामले से जुड़ी हुई एक अहम और बड़ी खबर जबलपुर से सामने आ रही है, जहां ओमती थाना पुलिस ने सिटी अस्पताल के संचालक और मामले के मुख्य आरोपी सरबजीत सिंह मोखा की पत्नी जसमीत मोखा और अस्पताल की मैनेजर सोनिया खत्री शुक्ला को देर रात गिरफ्तार कर लिया है। दोनों पर मामले की जांच में सहयोग न करने और साक्ष्य छुपाने का आरोप है। पुलिस लगातार बीते कई दिनों से घर के लोगों से मामले की जानकारी ले रही थी, लेकिन इतने गंभीर मामले की जांच में सहयोग न करने और कई अहम साक्ष्यों को छुपाने पर पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार किया है। इधर मोखा के बड़े बेटे हरकरण मोखा की तलाश में पुलिस कई स्थानों पर दबिश दे रही है। आपको बता दें कि हरकरण मोखा पर इस काले खेल में नकली आईडी का उपयोग करने का आरोप है। लिहाजा अब मोखा परिवार के तीन लोग पुलिस की जांच का हिस्सा बन गए हैं। वहीं मामले में अभी तक जिन धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया था उसमें धारा दो सौ एक भी बढ़ा दी गई है। एसआईटी प्रभारी अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रोहित काशवानी ने बताया कि इस प्रकरण में किसी भी तरह की ढिलाई नहीं की जा रही है। आरोपी मोखा से जुड़े सभी लोगों से पूछताछ जारी है। पुलिस हर पहलू पर जांच कर रही है। आरोपियों के खिलाफ केस पुख्ता हो, इस उद्देश्य को लेकर एसआईटी की टीम लगातार कई स्थानों पर दबिश के साथ साक्ष्य इकट्ठा कर रही है। गौरतलब है कि पुलिस ने अस्पताल के एक सूची प्राप्त की है जिसमें चार सौ साठ मरीजों के नाम सामने आए हैं जो मोखा के सिटी अस्पताल में भर्ती थे। पुलिस इन मरीजों के परिजनों से भी पूछताछ करके उनके घर पहुंच रही है। वहीं अभी तक जबलपुर पुलिस मामले में जहां सरबजीत सिंह मोखा और अस्पताल के दवाओं के मैनेजर देवेश चौरसिया को गिरफ्तार कर एनएसए की कार्रवाई की है, वहीं अब मोखा की पत्नी और अस्पताल मैनेजर को भी गिरफ्तार कर गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पुलिस ने उम्मीद जताई है कि मामले में जल्द और भी गिरफ्तार हो सकते हैं। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
हुई है मोखा जी की पत्नी और एक असिस्टेंट की किस आधार पर हुई है?
नकली रेमडेसिविर प्रकरण में सरबजीत मोखा की पत्नी जसमीत मोखा की तथा सिटी हॉस्पिटल की एडमिनिस्ट्रेटर सोनिया की आज गिरफ्तारी की गई है। इनके ऊपर नकली रेमडेसिविर संबंधित साक्ष्य छुपाने का आरोप लगाया है गया है और इस आधार पर इनकी गिरफ्तारी की गई है।
हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।